हलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक अगेन इन इनोट्स तो यूनिट टू हम देख रहे थे जिसका नाम है कानेमेटिक सब फ्लो यह फ्लूइड मेकनिक्स का एक चप्टर है तो पार्ट नाइग में देखेंगे इक्विपोटेंशियल लाइन क्या होता है फ्लूइड फ्लो के लिए तो स्टार्ट करते हैं एक्विपोटेंशियल लाइन डेफिनिशन है अलाइन अलाइन विच देवलसिटी पोटेंशियल फाइज इसकॉल इक्विपोटेंशियल लाइन फाइज इसको अभी रहने दो डेफिनिशन जहां से समझना है अलाइन विच देवलसिटी पोटेंशियल किसी लाइन के लाइन अगर हमारा वेलसिटी पोटेंशियल फाइज अगर कॉंस्टेंट हुआ तो उस लाइन को हम बोलते हैं एक्विपोटेंशियल लाइन फॉर एक्जामपल अगर हमारा कोई फंसन फाइज इस इक्वल टू एक्स और वाई यह हमारा फंसन है फॉर स्टेडी फ्लो के लिए हम देख रहे हैं ठीक है स्टेडी फ्लो के देख लें तो एक्स वाई यह अधरवाइस टी टम बिहाइंड ग्लूड होता ठीक है इस इक्वल टू ड्यवाइफ़ ऑपउन ड्यौ एक्स वैलोसीटिटी थาवल इसमें बात आ रही है क्या होता है tha द्दक्रोड ढ़िए फाइफ उपॉण ड्यूपॉण ड्यूफ ौफी निकेटिव अल्यू आग हूं डॉल झाम जाए गाम शानाम भैस इह पुर कि दि वाई ठीक है कि अब इसे लिख सकते हो डी 5 इस को इपस कॉैंज कॉमिल पीजीक्रवच सूरे क्यों ना स्विश्मांट अब छिए जा मेंख़ों है तो फॉर इक्वीप पोटेंशियल लाइन पर एक्वीप पोटेंशियल लाइन डी फाई क्या होता है हमारा जीरो होना चाहिए निस कॉंस्टेंट होना चाहिए ठीक है therefore minus of u dx plus v dy is equal to 0 okay or if you apply to u dx plus v dy is equal to 0 therefore dy upon dx is equal to minus of u upon v ऐसा कुछ बन रहा है डी वाइपॉन डी एक्वीप पोटेंशियल लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है यह रिप्रेजेंट कर रहा है यह क्या होता है समझा कि अगर लाइन कि किसी लाइन के ऊलंग जो हमारा वेलोटेंशियल पोंटेंशियल फई अगर वोंस्टेंट है तो उस लाइन को हम बोलते हैं एक्यू पोटेंसेयर लाइन हम जानते हैं डेल्फाई फाइध इक्वाल टू चयंटेंस मिंस डीफाई से लिखें ड्यफवर डिफ़ाईध टू जीरो फाई यही मतलब हुआ ना हम जानते हैं हैं जोकि स्टडी फ्लो के लिए हम स्टडी कर रहे हैं तो दीफाई क्या हो लाइन के लिए हम जानते हैं इस इक्वेशन को जीरो कर देंगे तो आपका यह स्लोप निकल आएगा और यह स्लोप जो रिप्रेजेंट कर रहा है क्या इतना रखो कि हमारा स्लोप आया है अब आगे एक और देखते हैं उसका भी कुछ ऐसा ही आएगा और वह क्या होगा एक दूसरे के परपेंडी कुलर होंगे तो नेक्स्ट है हमारा टॉपिक नुमेरिकल पाट है ज्यादा ध्यान देने वाली बात नहीं है तो फिलाल इस लेबस में हम डिसकस कर लेते हैं तो लाइन आफ कॉंसेंट इस्ट्रिम फंसन देखो इससे पहले हम अभलों इक्यू इसके लिए सेंट इसके लिए इसके लिए बनाया तो हमारा फॉर एक्वाइब फंसन है जो कि है एफ एक्स वाई फॉर इस्टेडिफ लो के लिए ओके दएरफोर डिशाइ एक्वल थो शाइ अपहन डल्फ चाए पहन डल एक्स का डी एक्स प्लस ड्फष अपहन पहल सभाद्ल ऑओग का डि वाई आप स्ट्रिम फंसन करता है डेलफाइप ऑंडेलक्स इस्क्रीम फंसन में हमारा क्या की रिप्रिजिट करता था इस्क्रीम फंसन का अगर देख testo यह अगर 12 मेरा क्या क्यान कॉस्ट आ Nicholas करता था this is V Vx और यह है इसे आप देदे एक्वेशिन नमबर 2 और जो हमारा जस्ट अभी आया था एक्वेशिन नमबर 1 अब ध्यान से देखना और डीवाई अपॉन डीएक्स क्या बता रहा है यह में बता रहा है इस्ट्रीम लाइन जो कॉंसें इस्ट्रीम फंसन है उसका स्लोप बता रहा है अब एक टम हम लिखने जा रहे है ध्यान से इसको समझना आप नोट में तो हमने यहां पर लिखा है फॉर्म एक्वेशन वन और एक्वेशन टू एक्वेशन वन था हमारा स्थ्ष्यू पर्द सीलाइन पाट्म गुम थायत विर्म घ्लीं तो पर्द साकु ट्रोट दोमड़ं ओपों स्लोप स्ट्रीम लाइन इसन फ्वेशन फ 카 इंग्रम, पैक्वेशन पोंड़ं re道كان एक्यूप्रिंस लाइन हिवं रज़ करेगा वहां पर कैसा नेचर होगा समय इतना ही जानना था इस लेक्चर में थीक है तो एक छोटा से टॉपिक हमारा रह गया इस फ्लो नेट और रिलेशन बीटिम स्ट्रीम फंशन और वेलसिटी पोटेंशिल फंशन इसी लेक्चर में हम कंप्लीट कर लेते हैं क्योंकि ज्यादा बड़ा नहीं है नेक्स्ट लेक् स्ट्रीम इस खोड फ्लो नेट यहां पर यहां पर मतमीन स्टाइब बहुत सार एक पटेंशियल राइन इक जैसे पोर राट मतम सरे जो होता मैं ऊझा पूटेय। जाली देखते होंगे तो कुछ ऐसा होता है तो वो क्या है एक्विपोटेंसियल लाइन और स्ट्रीम लाइन का मिश्चर से जो नेट बनता है डाट इस फ्लोनेट ठीक है ति May the relation between extreme function and velocity function देखो स्टीं फंसट प्र यहां देना यह क्या है ہमारा वेलोसिटी फंसंट का तर्म आ रहा है मिल्यूसिटी फंसंट तोश्डाइ के सब्सक्राइब उन्यूस्टी फंसंट का polygonous देक्शन यह हमारा हो गया वेलो सिटी फंसन ठीक है और यू इस का आग्ट हम आगया में सिर्फण संड यू इस इकवाल टू इसको लेते हैं-डल आपन डॉलक्स होता है इस इकवल टू ऑपन डल य भी होता है same to same V के लिए V is equal to minus del phi upon del y भी होता है और V is equal to del phi upon del x भी होता है therefore अब इस equation को del phi upon del x minus cancel कर देते हैं is equal to del तो जो आपका del phi upon del x वो equal होता है del psi upon del y के और del phi upon del y वो equal होता है minus of del psi upon del x के यह relation हमारा बना stream function और velocity function के वीचे ठीक है झाल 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 झा